प्राइम निस्टर मोधी पुरी दुनिया में आज उनके चर्चे हैं, इंटर्नेशनल मीटिया उने कवर कर रहा है, कभी किसी कंट्री में जाते हैं, वाम वेलकम किया जाता है, कभी किसी कंट्री में जाते हैं, तो आस्मान पे नाम लिखा जाता है, का इंडिया आइटे भी सब्सक्राइब आगे जा चुका है साथ में बिजनिस भी देखा जए तो एंट्रपनियोर्शिप इंडिया में बहुत स्यादा प्रेफरेंस दी जाती है लेकिन अगर इंडिया लीडर बन चाते है यहां पर जितने भी मुलकों के इस वक्राइसी चल रहे हैं पाकिसान में चल अब जो बाइडन साब को वहां जाना तो उन्हों तो कैंसल कर देकर रहे हैं ठोड़ो या टाइम वाइम यह मैं निकल जाता हूं मेरे पास वो डेट क्राइसेज है वहां पर 31.4 एकर 31.6 हलो दोस्तों फैक्ट 10 एन फैक्ट चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों हाल में ही भारत के प्रधान मंतरी अस्ट्रेलिया के दोड़े पे गए थे जहां पे अस्ट्रेलिया के प्रधान मंतरी ने नरिंद मोदी जी को बॉस कहके संबोधित किया जिसको लेकर पाकिस्तान में बड़ी चर्चा हो रही है इस चर्चा का कारण यह है कि इंडिया के प्रधान मं पंतरीग गुमनाम होते जा रहे हैं और कोई भी उन्हें नहीं पूछ रहा पराइमनिस्टर मोदी पुरी दुनिया में आज उनके चर्चे हैं इंतरनैच्ट से कवर कर रहा हैं और कभी किसी कंट्री में जाते हैं और नाम लिखा जाता है आगिर क्या वज़ा है ऐसा कौन सा जातू है जो इंडिया के प्राइम निस्टर निंदर मौधी साहब कर चुके है इसी हवाले से हम बात करेंगे आपिद अली बाई से असलाव अलेकुम आपिद बाई बात करेंगे देखिए हाल की बात तो हम इंशाला करेंगे लेकिन बाद में करेंगे अभी सबसे पहले आज की वीडियो बड़ी इंटरस्टिंग होने वाली है बहुत सी बातें करने के लिए और मुदी साहब के लिए तो आज बहुत ही बातें करने के लिए तो आप से वो बातें करें के देखिए अभी पूरी दुनिया में क्या हो रहा है कि मुदी साहब का असमानों पे नाम दिखा जा रहा है किसी मलक बुजिर आख़री के पाउंच हूह रही है अमेरिकन जो सदर है वो बुदी साहब को प्रोटोगोल दे रहे हैं और मोदी साहब को बोस कर जा रहा है, बिक बोस जोते हैं उन्हें बयुक कर जा जा रहा है अब मैं सिर्फ आप अपनी ऑदेंस से पुरे पाकिस्तान से आज यह पूछना जाता हूँ कि इह घड़ार आपके सामने खड़ा हुआ है इंडियन एजेंट अजेंट इंडियन एज है आपके सामने खड़ा हुआ है प्रोटोकोल मैं आपको बताता हूं अस्टेलिया में जब मुदी साथ का प्रोटोकोल मिलाना एक बड़ा हाल और बहुत बड़े-बड़े-लोग बैठे हुए प्राइम्निस्टर इंडियन एजण्ट के प्राइम निस्टर इंडियन एजिए इसके लावा पिना के प्राइम निस्टर तो बिलकुल पक्ता रहा पूरी दुनिये स्टेम रा की और मुदी साब के एजेंट बन चुके हैं इंडियन एजेंट हैं तो आप दली के उपर तो पैलिट थपा लगाया है और आप करते क्या हो जो इंसान आपको एक सचाई की तरफ लेके जा रहा है एक सच बताना चाहरा है मुझे किसी से क्या लेन होगे मुझे तो अभी फिर वही बात है कि मैं सारी बातें नहीं करना चाहता हूं बढ़ा एक सवाल है देखने वालों के लिए भी आप कमेंट में बताईएगा और आप से दुनिया के बहुत से कंट्री हैं डुएलपमेंट की तरफ जा रहे हैं चाइना की बात करें और ब किंशी कंट्री कंट्री कि तरह से तरीफ का या स्वलिन डिया कर्तिकि ने पता है सुदू करते हैं और आप सच है इसे माने मैं हर इंटर्वियू में यह कहता हूं कि यह बात सच है इसे मान लेना चाहिए अभी आप देखिए इंडिया की स्टडी की मैं पिछले दिनों आपका ही इंटर्वियू सुन रहा था और एक फीमेल के साथ था आपका इंटर्वियू उसमें वो क्या बता रही हैं कि दुनिया में इस टाइम जो है सबसे ज्यादा पड़े लिखे लोग इंडियन जी हैं फिर वो लोग तरक्की क्यों ना करें वो लोग अपने मुलक को ड्वेल्प क्यों ना करें उनका स्ट्रेक्चर अच्छा क्यों ना हो और एक जगहां पर मैं इंटर्वियू सुन रहा था आपका ह उसमें मुझे बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की सड़कें जो हैं इंडिया से बहुत अच्छी हैं यार आप शेम करें थोड़ा सा सोच लें समझ लें थोड़ी स्टडी कर लें थोड़ा देखो दुनिया में मजाख बनमाते हो अपना ऐसी बातें करके वो इंडिया है भा पाकि लीडर्स के वो बन जाए इसका लीडर आपको क्या लगता है कि चाइना को बीट करते हुए इंडिया लीडर बन सकते है साउथ कंट्रीज का इस सिंपोसिबल केंट चाइना जितने तरक्य किये वो इंडिया मैं तो किता हूँ सालमी नहीं कर सकते कि इंडिया जो है रोज़ना फिजिकल छीजों पर उनके पास झो तो आसले हवा गएरा है उन पर ज्यादा वो फोकस करते हैं न तो इंडिया मैं करता हूं चैना से बहुत पीछे हैं वैसे आई टी में ओगे लेकिन चैना जो है ना वो और आर चीज में जो इने टेक्नालोजी हो गिया उसकी बिजनस में हो गया तो आपने का इंडिया आई ट आपा Politics down चाली बाकिश उसको साल्व कर सकता है इंडिया तो खुद्ह अपनी कप्डे भी नहीं नहीं औरके बास काना बी नहीं प्र expensive यैं नो फिल्मो या इस तरह झालों से थोड़ा प्वत पैसा कमा रहेता है वह एक ब larva को जाता है पुरे मुलुक को नहीं जा रहा है तो और वाल जो है न जै मैं तो कि मतलब आन कि तरुके कार isn't म cám equipment जाएगी क्या इंडिय को ब lange खाएगा इंडिया के साथ न हमारा आप यह हो हीिन सकता है.. प्रिंजल जेंटे हुआ है.. प्रिंगे जब तक हम चैनी आपे हैं.. टो प्रोग्रेस जाले जाये किए तो आप उंडया के साथ थी.. गी Ale battery ऑनलेकुम्… ख्रिंगे मैं कबूस पीन कि किरों.. कि अपना नाम बनाया है पूरी दुनिया के अंदर उसको देखते हुए बाकि तमाम जो लीडर्स है उनको यह कहना है कि इंडिया को ग्लोबल साउथ कंट्रिस का लीडर बना देना चाहिए आपको क्या लगद है कि चाइना भी एक्जिस्ट करता है साउथ एशिया के अंदर इसके बवजूद इंडिया का नाम पहले नंबर पर कियो आ रहा है चाइना का यह आ रहा है और साउथ एशिया में भी चाहिना ही इंडिया ने नो डाउट के बहुत जादा प्रोग्रेस कि और वह डिसर्व करता है लेकिन अभी उत्वा डिजर्व नहीं करता कि उसको साउ पाकिस्तान और बुटान और और कुई बहुत दूर की बात है तो inडिया आपने को सभाल पाए का जिस तरह से अगर देखा जाये तो काये साउथ एजिन कंट्री pласт को बना देना चाहिए और इतने पाकिस्तान में चलने बुटान और गेए इंडिया नेजिए को सॉल्ष कर करना तो चाहिए कैपने जो नेवरिंग कंटरी ऑना को हरे सपोर्ट और चाइना को भी जि सब्सक्राइब चाइना के ऊटेँ हुए और जिस तरह चाना आइंडिया के कलेशिज के मुझे नहीं लगता कि कोई भी एक मतलब के एक यूनि पोलर हो सकता है साथ एशिया में भी बाय पोलर ही रहेगा चाहिना और इंडिया के दिर्माइन बैलेंस रहेगा इसका इसमें पाकिस्ट न काहिं प्रेंप ग्रण करता हैं इतना ही बहुत है कि आपने आपको बस लगाई रखे साहँ जब वक्तायेगा फिर देख पाकिस्टान कहाँ जाते है प्रिशिया। है इंडिया है चाइना है निपाले बूटान है सिरिलंका है में जो आपे हम यह बातनी प्रस्थीव Democrat कर पाएगा हम यह उसकी मुद्ध यह कह सकते हैं कि अगर आपस में जो हमारे कुंफिलिक्ट यह खतम हो जाएं तो फिर नो डौट इंडिया कर पाएगा हमारे कुंफिलिक्ट लेका जए तो बहुत पर अड़ चुका है कि जब तक कश्मीर का मुद्धा सोड आउट नहीं होता हम नहीं आ सकते हैं यहां पर बलके स्रीनगर की बजाए आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान इतनी बुरी सिचुएशन से खुद गुजर रहा है और साथ में डिमांड भी रख रहा है मेरी बहात सुने है आपके लिए आपके सबसे बड़ी चीज आपकी सॉर्वरींटी रिकम्री पर ल्यसितान ले लें कितने कंड अपनी डिग्निटी के लिए उन्हें अपने कंट्री में किसी का इंफिलेंस बरकरार नहीं रखा अपना जो फॉरन प्लीसी थी उसके जो नजरियाती अडियालोजी थी कभी आप मुल्क आते रहती एकोनॉमिक राइस आपको पता है इंडिया पे भी आया था 1991 में लेकर गोल सब्सक्राइब करना चाहिए था लेकर सामों इंडिया की जो पावर है इंडिया ने जो तरक्की किया है अब वह इंफुलेंस दुनिया पर रख लाइस वहां पर जी टॉनिक मीटिंग होल्ड कराने में काम याब हो गया जैब कि पाकिस्तान इसको रोकने में नकाम हो गया सब्सक्राइब किन्ठीबर की लान चिंधियों तो अधका में इसटी रखलर की तो अभी इसगहरोबध तो उनकी बड़ल टीफलेंट हैं उनके लॉग टरूम एक बान पर लेकर उनधिया इनुन में से एक ने यह भी आप से हमारी उमीद है कि वरड़ीजंड के वाद ऱ लोग हमें भूल के हमें तो कोई पहचानता है राइट अब जो बाइन साफ को वह जाना तो उनों तो कैंसल कर देगा रहा है ठोड़ो या टाइम वही मैं निकल जाता हूँ मैं आपस वो डेट क्राइसिस है वहाँ पर 31.4 डिलियन पहुंच गया देट सी लिक तो इस पहाँ पहाँ मिनियुशन ऑफ ट्रेड और इंडियन ओशन से साथ पर्सेंट वल्ल्ड का ट्रेड निकता है यह भी आपको बता है अब जो स्टेट ऑ मालाकास है अगर चायना का डिल्ट है तो हमारा नेकलेस दामेंड अब चांगी और उपर सवाँ इंडोनिशा पर सादरा और एक है लंपॉक, तो है तु स्टेट से इरक ने बैंड हैं उस्ट आप ए हैं यह सादर और मुवम्मेंट अपर शिप वहां नी निकल से और यह नहीं है है तो मिलिटरी वेसल सम महिरीन जी के पासरोव को बड़ी जगह जगह हों हम पापानुगिनी से कहीन के एक पोट ले रहे हैं जिसकी आलमोद बाचीच सेट है तो यह पोट लेते ही we can dominate Lampok and Sarda and Sarda Straits and we are already dominating Malacca so push comes to shell we can block Malacca for cargo and military moon we can bloom Sarda we can get Lampok so we are completely dominating Indian Ocean तो पापानुगिनी इसके लिए भी हमारे लिए strategic बनता है it is very important for us also so there is economic initiative there is a humanitarian initiative and there is a military initiative as well जो मैं आपको बता रहा हूं यह चाहिद आपको कोई बताएगा नहीं काफी चीजों में नहीं होगा और हमारे यह कुछ अब क्या बताऊं छोड़ी कुछ एंडलिस जोरसिक एराके है तो शायद पचास साल पीछे रहते हैं अच्छा समयत भाई यह भी विदाएगा कि मैं देख रहा था अस्ट्रेलियन प्रियम कह रहे थे कि अगर आपने इंडिया देखने तो सी बाइट रेन इसके मतलब है वाइज इस चाहरे थे कि इंडिया बहुत बड़ा है तो स्टार्ड़ वानियागा वी थे क्तु uh कि जेखे हैं अनट रहे प्रियम धनम भी है जहाँ जर्ना भी यहां सवंदर रहेगिस्तान भी है और जहां forest भी है, जहां national park भी जह सब है, all varieties of tourism are available, दुनिया की सबसे महरी गहेंगी ट्रेने जो हैं हमारे हैं चलती है, जिसकी ticket 10-12-12 लाग की भी होती महीने की, वहां पूरा को राजस्तान वाजस्ता, ये से राजवारा, रेगस्तान, ये सब गुमाते हैं, the most palacial trains in the world are running in India, past train हैं अच्छे हो गई हैं, और आपकी अगर आज बोलेंगे तो आपको अगले साल की bookie मिलेगी, लिम्टेट के पैस्टोटी, most expensive trains are running in India, हमारी वंदे भारत जो train है, उसको मैं mini bullet train कहता हूं, इतनी cost पर ये train बनाना is a marvel, it is much ahead than Eurorrain, फिर आपको कश्मीर में वरव देखनी हो वो आपको biggest railway bridge देखना हो in the world, you go to Kashmir, आपको रेगिस्तान देखना हो, you go to Rajasthan और पील, you want to feel royalty, you want to feel like pampered as a prince, you take palace on wheels or some other train, आपको राजर जी नाशनल पार्क देनी हैं, आपको रंथम बोर देखना तो उसके लिए आपको एक और ट्रेल हैं, आपको गवा बंबे से गवा जो दिन कायां को अते हैं, आपको में और में हैनी लिए पृतीगे से जिने के अ को मआरी देखनी, आपकोisia काझना है आपको नॉर्थीज देखना है प्राफ।्स सहार जापूरी लग água के एअ, आसमन की दाद है आपको वहारएटीन, एपको हमनृएटीन, फ्र उमै्नेडीन.. ऐपको रभी है, सुट्राइशियदान, ऑपको एथान, आप हो समधता कोई घमन नहीं कोई एको नहीं किसी भी तरीके का ऐसा कुछ भी नहीं जो किसी वी आईपी को दर्शाता हो हर वो कला हर वो हुनर हर वो अपनायत जो एक मामुली साधारन व्यत्ति के अंदर होनी चाहिए एक सिटिजन के अंदर होनी चाहिए एक हिंदुस्तान की सब्यता और संसकार को सामने रखते हुए एक ऐसा व्याति जो बहुत गरीब घर से आ रहा है जिसके यहां शीशे और बहुत महंगे-महंगे बरतन ना हो करके स्टील के बरतन होते हैं और ऐसे घर का एक व्याति भारत का प्रधानमंत्री बनता है और जिसके लिए ऑस्ट्रेलिया का पीम आंथनी अलबिसन कहते हैं जिसके लिए आपके मौनिंग कंसलेट सर्वे कहती है कि 70% अप्रूबल जो है वो इन एंटायर वर्ल्ड पॉपलर लीडर का मौदीजी के हाथ में जाता है यह हमारा सर्वे नहीं है यह हिंदूस्तान का सर्वे नहीं है यह फॉरंड कंट्री का सर्वे बाहर के लोग कर्व अlt tourism को अलवल जोस्तान डेखिये एक ऐसाज सदस जिसने गरीबी देखी हम सी जिसने जिसने भूप देखा है जिसने बारिश देखिना नहीं है जिसने भूप भूके पेट का दर्ध सहा है जिसने हजारों करोडों लोगों की गालियां सही है कि गरीबी चून दॉन को जाता है बोच पैदा हो गई है इसको जायज देकर ब्याहना पड़ेता लेकिन जब लेकिन अमीर के घर में के बात नहीं होती है तो एक ऐसा व्यक्ति जिसने आखों से अपने पाथ से अपने प्राक्टिकल एक्सपीरियंस से जिसने गरीबी देखी है आज वो व्यक्ति ऑस् करोण गुना ज्यादा हम जैसी मुसल्मान हिंदुस्तान बेटियों का कलेजा चोड़ा होता है कि आज भारत के परदान मंत्री को इस पूरी दुनिया के लोग बॉस मानते है इस पूरी दुनिया के बड़े से बड़े लीडर उनके सामने जुकने को तयार है तो एक ऐसा प हमारे परदान मंत्री करता हूं और एक बात से हां जी आपका अप्रेसियेशन मैंने खुबूल किया ताइंक्यों सो मच अस्टेलिया की मीटिंग में इस हिसाब से प्रियम मोदी नहीं के इमोशनल बहुत खुबसूरत एक स्पीच रखी थी जिसकी वावाही सिर्फ पूरी दन्या में हो रही है उस स्पीच में नाके सिर्फ उन्हों ने अच्छे मज़य दार लजीज खानों की ता रभी है यहां तक कि उन्हों ने गरे का अमरत महुत सब्नाने तक हो खार्ग कहा और ऊस्टेलिया ने बराबर की हिस्सेधरी रखी है आजादी का अमरित महुत्सफ मनाया है बहुत सारे जगों पर ऑस्टेलिया में मनाया गया है जिसकी खुशी हम लोगों को भी हिंदुसान में बहुत ज्यादा हुई पिसाथ में थोड़ा सा मारे पियां को स्मोशनल हुए थे जो नरेदर मोदी के पाउं को चूरी थे वो ना मैंने देखा कि पाकिस्तान में वो वीडियो बहुत जादा वाइरल हो लिए पाकिस्तान के टिप टॉक के ओप दे लो फेस्बूक के ओप आप दे लो यूट्यूब के ओपर हर कोई बंदा उसके ओपर डिबेट कर रहा बाती होए जहां पर बहुत सारी लोग उसको ना पॉजिटिव एर्में लेने के बज़ा वो कहते हैं कि इंडिया का कल्चर यहीं है तो यहां से बिलावर भूटों भी गिर जाना सही है था मैंने का कल्चर नहीं है अगले बंदे से काम निकलवाने के और देखे ना एक बड़ा वजिराजम जब किसी दूसरे वजिराजम के पहुंद पकड़ता तो उसका मतलब ही है यह का भाई यू आर ता बहुत सोजे ना एक चीसे बड़ा दुख होता जब हमारे प्राइम मिनिस्टर के लिए बैनार कुछ इस तरह से आते हमारे पॉरन मिनिस्टर इंडिया है आप जरुद करते हैं वाई यू आर नोट यह वही आपके पाकिस्तान की शाधिया मर्नी मंतरी है ना जो हमारे हिंडूस्तान के फादर अफनेशन गांदी जी को गालियां दे रही थी यह वही आपके बिलो राणी है लवल जो हिंडूस्तान में ठूस कर चले गए दो दिन के तरह जहर उगलना स्टार्ट कर दिया यह आपकी तर्भियत यह इसलाम भूलता है हमने जितनी इज़द दिये हैं हमने जितना मरतबा दिया है वह शायद उनको और कोई भी देता होगा अब रही बात के Terrorism Industri को Terrorism Industry ये बोला जाता है और कुछ नहीं बोला जाएगा आज आपको इस पूरी दुनिया में सब ने उड़ा कर ठिक दिया है पाकिस्तान के मंत्रियों को और पाकिस्तान देश को कोई तूपना पसंद नहीं करता है तो इसमें हमारी परने रिम्निस्टर तो आप क्या जिन नात पदनी रखते हैं। जिन्ना किया पात कि तो जिन्ना भी राइटल थे हमारे। जिनों ने पाकिसान बना हैं लेकिन पाकिसान जीनों अपेसलों कि दोग कर सकते आप डिल एक जैसी आप को भात लगे। करना बिलकुल नए करना चौबिसमें नंबर पर हैं आप डिफेंस में हम चौथे नमबर पर हैं एकदम डरानी की कोशिश मत करना यह मौनबरत की सरकार अब इंदुस्तान की रही नहीं है यह 56 इंच के सीने वाली मोदी जी की सरकार हैं चांद तारा तोड़ने के चक्कर में हैं एकदम डख्यान उसी किसी बातों की कोई जगह बची नहीं है आप मुझे बताईए ना कि आपके पाकिस्तान की सरकार ने जब पाकिस्तान की आवाम रोज आना उटते बैठते सोते जाकते खाते पीते सर्फ गुंगान गा रही है हिंदुस्तान का क्यों क्या वज़ा है पाकिस्तान का गुंगान गाए ना अभी तो हाल यह में कटूब हिंडी वैंग और रिंग चोरी हुआ तो आपके मंद्रियों के घर दिया में वहां में मजब्री इंतहाब खंती है हम लोग अगर सुपर पावर मान रहे हैं पृष्टेंप रिश्टर रेशन है इसके लावा पपवा आई यह वो बहुत से कंट्री थैं हमें मानने में क्या इश्यू मतलब क्या इस्पोस्ट अगर यहां से कुई स्टेटमें देंगे सच कहा देंगे और अपने उपोजिट जो हमारे मुखालिफ है उनकी तरीफ हो जाएगी दुनिया में लोग ने चाहिए और दूसरा यह देखी अभी आपने कहा कि मजबी इंतहा पसंदी इंडिया में लोग कहते हैं कि है मैं आप आपको यह बताना चाहता हो अग करते अगर उनको इंतहा पसंदी करनाट जी हां तो मुदी सब्सक्राइब कर रहे हैं और वो सच के साथ चल रहे हैं अगर कोई जीता है तो उसे एपीशेट किया मुदी साब ने भाई जा यह बताया हम इस तेंपुरी दुनिया जैसे तरीब कर रही है बड़ा हमने भी इस परेश बार ने जहींद के नहीं जैना अब हरे ती जीट एवंटी के लिए चाइना ने मना किया सवधिया ने मना किया मुझे बताएं यह बताएं को फरक पड़ने वाला जी और भाई जीट वेंटी से उपर है जी 7 ऑले जी 7 की मीटिंगों में जा रहे है वाने वाले दिन पहले हम लोग बात करते हैं इंडिया के साथ हमारा कमपैरिजन है ऑभाई आइप गर्रीब हो आप कर्जई हो और आब विकारी हो मतल्ब हम सब यार हम भी कारी नुffIM पीटाइए कि क्या नियुस्ट्री के साथ रहा पर चले गए हमें वो देखना आप दुश्मनी उसे हमें बाइर निकलना है इंडिया के पड़े लिखे लोग इंडिया के अंजीनियर्स का निकलता है आपको छोटी से एक चीज़ बताता है मुझे इंडिया से एक वीडियो किसी ने सेंड की miracle का तरपूज होता है उसे खोलें तो उंसे रेड़ी कलर का नकलता है आप यकीन करें कि एंडिया नहीं पतिलीक में को इसे खोलेंगे को लें तो अंदर कि आपको ना पहले भी बताया था कि आने वाले टाइमों में इंडिया चाइना से उपर जाएगा ये मेरी बात आप लिख लीजेगा यहां मेरे ख्याल से और बहुत बहुत ही हम लोग दूर भी कर दें तो पाइंच साल का बता रहूं अब चैना के आगे किसे निकलेगा वह मैं आपको बताता हूं नहीं है घॉरिया को धी कमपनी ना अवस्टॉडिण फ़ेंश क्भण पाइऽ ह Central Church को से पते हैं इंडिया कर सकतरों आप result ऑग गया है एस वो गई मर्सेडीज हो गई आईफून एपल हो गया इसके लावा और ऐसी कंपनी जिनके हमें नाम भी नहीं पता जिनके बारे में पता ही नहीं है वो सारी कंपनी चाइना को छोड़के इंडिया में आना शुरू हो गई है मैं आपको बताता है चाइना आपको पता है कि आपके पाकिस्तान में रहते हो हमारे रिसेंटी कुछ साल पहले हर चीज चाइना की थी माचिस भी चाइना की होती थी हर चीज तकरीबन अभी फिर भी 20% कुछ चीजे हम लोग अपनी कर रहे हैं चाइना से थोड़ा सा पीछे आ रहे हैं तो अब इसी तरह ही इंडिया बनाता है ना जो चीज उसमें क्वालिटी देता है क्वालिटी की गेम है चाइना का आपको पता है को बलब भी लोग तो को फ्यूज हो जाता है तो इंडिया क्वालिटी बना रहा है इस वज़ा से लोग इंडिया की तरफ आ रहे हैं कि यह लोग मेंती हैं आप से पूछना यह था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ऑस्ट्रेलिया के विजट पे हैं उससे पहले एक जो सारे इंडो पैसिफिक के जो मुमालिक हैं सौरी पैसिफिक जो मुमालिक हैं उनके आइलेंड जो हैं उनके साथ एक मीटिंग की पपन्योगीनी में इंडियान प्राइम मिनिस्टर मोदी का क्या देख रहे हैं वो क्या करने जा रहे हैं जो इस खिते के अंदर इतनी जादा टाइम दे रहे हैं और इस ख हैं वो पाउं में चूरे हैं यह बड़ा स्टेज है प्लैंड है कुछ तरह की चीज़े हैं तो ऐसे भी होता है लेकिन मेरा जनी ख्याल क्योंकि आगे से मोदी साब भी पाउं को छूते हैं तो यह बड़ी मेक अप दिस और कहीं लोग का कहना यह कि मोदी साब जो हैं वो अ सब्सक्राइब कैसे देख रहे हैं इस चीज को आप देगे चीमा साब शोपे बुलाने के लिए धन्यवाद और पहले आपको बता दू मोदी जी इस दबॉस अब यह सुमिख पीर नहीं कह रहा ऑस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री कह रहें जब मैं कहता था तब तो आपको सब्सक्राइब कहने से क्या होता है अब अस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री कह रहें मेरा आप यह वच्छन नहीं रहा मेरा वाकी नहीं अभी इंट्रनेश्टन हो गया वाइरल हो गया है अभी चीमा साब जो बाइडन कहता मुझे आपको आटोग्राफ चाहिए वो भी मैं औरके स्ट्रेट कराया होगा अब अगए जो पापारू की नहीं वाले हैं जेंस साब यह पैज चूरह थे यह भी मैंने औरके स्ट्रेट कराया होगा अब Australian Prime Minister के रहा है, Modi is the boss, वो भी मैंने orchestrate करवाया हूं अबawk इटली की Prime Minister के रही झाई ही, कि he is the leader of the global south, वो भी हमने orchestrate करवाया हूं अब जो Indian Nations के जो čोधा, मैंनों head of state मिले थे, केते थे कि आप हमारी बात रखेंगे, आप हमें G20A world format representation देंगे, वो भी हमने और्केस्ट्रेट करवाया था तो जो ये और्केस्ट्रेशन का जिसको भूत चड़ा है वो मांसिक दुर्बलता का शिकार है तो उनको इलाज कराना चाहिए चीमा साथ उनके लिए इलाज हमारे सरकारी अस्पतालों में हमुप्त मिलता है बहुत अब आपकी दूसरे स्टेट्मन की बाद चीजेंगे पर एक बान वा आपके शोर पर आके मुझे अच्छा लगता है क्योंकि आपके सवाल अच्छे होते हैं, विच गुज में अपॉर्चुनिटी तो क्लार्फ़े लोड़ देखें, अब यह जो पैसिविक आइलाइंड्स हैं, अगर आप देखें, पर एक्जम्पल सॉल्मॉन आइलेंड की बात करें, व्ल्ड वार टू में सॉल्मॉन आइले सेटलाइटनी इमेजरी नीवी सेप्रोटेक्श्ण हमने लिए स्कूल हमने खुलवाय, बैंकिंग सिस्टम हमने अखाट किया, ईप आक्टार्प्रेक्ट निच नहीं है,แ outtaट मैं ट्रेड एक्ट diapers। très वेखिए उनको यह चीजे दी उनको अनेबल किया उनको एक सस्टेनिबल डेवलोपमेंट की तरफ लिया आज आप देखे जब कोविड में वेक्सीनों की मारा मारी थी हम ने लोग को वेक्सीन लिये लिए लिए आइलाइड वालों कोई नहीं पूछ रहा था यह चोटी मोट एक तो यह बात है इस हुमेंटरिया रीच आउट ग्लोबल सौथ की बात उनोंने किया ग्लोबल सौथ की लेडर्शिप को उनों एंडोस किया सब आये मोदी जिए जब कि सॉल्मान आइलेंड में चाइना की इन्वेस्मेंट थी आपको यह लोगा आट मही ने पहले पापा करें आप मुझे इजखत दे रहा हैं सबस्सित में एपने बर न मोई ने किस अमेश के अउट के हम भी उटास पहर चूब ऐ हम वह यह जिमने हैं इजखिए इसमें समय आप इस चीजों को मिक्स करें इस नोट सुपरमिसी इस मेर साइन अफ रस्पेक्ट इस हम नमस्ते करते साइन अफ रस्पेक्ट ठीक उसी तरह यह ऐसा है कि पाकिस्तान में जितनी भी खवातीन है महिलाय हम लोग उसको यह तो तो बिचारी भुग्त भोगी हैं तभी तलाक का शिकार कभी पॉलिगेमी का कभी हलाला का शिकार तो कभी डुमिस्टिक वाइलेंस का शिकार कभी गालियों का शिकार कभी लूज का शिकार का शिकार तो इसलिए मर्द जितनी अच्छी अच्छा डेपिनेशन दे पाएंगे और जितना अच्छा क्यारिफाई कर पाएंगे पाकस्तान को उतना अच्छ इस लिए मेर के लिगा अलाद में बताना सुंगा पाकिस्तान में यह वायलेशन है यह मैं कौन कर पाकिस्तान और इंडिया और दुनिया के हर कोने के अंदर यह चीज़े पाये जाती हैं जो लोग इसलामिक कंट्री का सुरक्षा कवस पहने वे हैं, उनको तो ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इसी भी हाल में नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारा इसलाम और पुराग तो इस बारे की ये सब ढख्यानूसी चीज़ों की इजासत देता नहीं है, हमारा इसलाम कहता है, जैय इसलानत है, मलामत है, पूरे पाकिस्तान में पॉरे पाकिस्तान में जैशन लेते हैं पंजाब के अंदर जैशन लेते हैं कितना जयेज की वजह से वहां पर तलाव हुआ है। आपको चहीं मेरे कुछ देखे के मिरे बात सुनें, आप अगर इसलाम की बात करेंगे ने इसलाम में जएज रहां है। जाहे पाता है, ज़िए ठीके देना दोने जाहेज हे और इसलाम को यह कहीं हो जाएगा। चले, स्टार्ट करते। जी, मैं बताना यह चाह रहा था, कि जहाद शुरू कहां से हुआ। शुरू बैसिकली जो जहाद मुस्लमानों के अंदर नहीं है। इसलाम को जो फॉलो करते हैं पाकिस्तान के अंदर भी अच्छा है। पूरी बात सुनने उसके बात आप अप मेरे बात को काड़ भी सकती है। आपका अपना पॉइंट भी हुआ है। इसलाम के अंदर बेटी जो है वो खांदान के वारिस है। ठीक है। बेटी शादी होने के बाद भी बेटी का जो खांदान के अंदर जितने भी भाई का आख है। तीन चुखाई हिस्सा औरत का भी हाख है। अभर बेधारिय के आपके जहां दुम को सुस्राल से भी मिलेगा और तुमको मांपे से भी पूरा बराबर का हिस्ता मिलेगा समझ रहे हो इसलाम के अंदर जहेरिक के चले आप भूलें पहरा है जो अबारा अज़िवारा है अठीक नहीं है अज़ विए पर आपको आपका चाहिए लिए अज़िए एक विए अर्ट करिये है कि ज़ जब अज़िए जब आप जाकर नहीं तो वहां बहुत पुछ था चीड एंद में मुड़ी जी के नाड़ लगाए बहुत पुश थे विए विए तो मुड़ी जी की सबसे पहली स्टेटमेंट यह थी कि कि 2014 में में जब आया था मैं एक वादा किया था एक प्रॉमिस किया था उतने मैं निभाया तो एक बामदब इस्पना सभू ने बहुत अची स्पीच की तो मैंने खुद भी परसुनली सुनी तो एक स्टेटमेंट आई आज एक स्टेटमेंट आती है कि जो अस्टेलिया के प्रैम निस्टर है एंजनी उन्हों ने कहा कि प्रैम निस्टर निरिंदर मोदी इस करदा देखके प्रैम कहा थाँ मागल इसधरी कि अन९ उन्हा कंप जिसी यंद की रहां निस्टर मोंदी के खरके है कि उन्हां हury Chiefing कर सकते कि हम लोगों को इतनी डिवालपमेंट से मिलिया तो वह इंतान जो इक छोटे तपके सुटके आया क्या बात है उसमें असी काम मेहनत बात करते हैं इस वक्त इंडिया की डिवालमेंट प्रोग्रेस उसकी तरखी को देखते हुए जितना काम उसने अपने मुल्क के लि है उन्हों इंडिया को जोनसा है लेट को क्या लगता है कि जहां पर चाइना भी एक्शिस्ट करणा वान पर इंडिया के से अपना लोहां में हो अ सब्सक्राइब करना चाहिए उनको नो डाउट उसने बहुत वर्किंग की अपने मुलक में मुलक के अंदर एवन के वह हमारे पास आईटी में देख लें जरायत में देख लें किसी भी किसम पर पॉइंट पर देखेंगा उस लोगों ने बहुत ज्यादा तरक्य किये बट य है कि अगर पूरी खम एक गाउं में अगर कोई रहते हैं तो वहां सब गाउंवाले में बाहर निकाल कर पहंक देंगे सेम यह जो वर्ड में हो रहा है यह भी इसी तरह ही हो रहा है कि अगर वह चाइना को बनाना चाह रहे है तो देखें वोटिंग होनी है जिस पर साइट जिए रजाएंगेब होट बनाना चाहिए और हम्में भिशका साथ चलना चईए जिसको बनाएंगे आपको क्या लेता है कि अगर तूटा हुआ है यह कि क्यूंकि हम अपने पैरों पर खड़े हैं और ना ही हम दिखा सकते हैं हम इंडिया के साथ अगर फिर हमें जाना पड़ेगा मुझबूरान जाना पढ़ेगा अमेरिका कहा है तो हमें करनी पड़ेगी वह में पबन्या लगा देगा रिसेंट अइरान में पबंद्या लगी थी और बाकी यह है कर आपने पां पर खड़े हो गें बट हम लोगों में हमारी जो गवर्मिन जिस तरह बी रिसेंटली हो रहा है यह आप देख रहे हैं कि तो हर 2-3 सहल बख को तोड़ देते हैं जो हमारी स्टैबलिशमेंट सीकली स्टैबलिश्मेंट हमारी गौफ्य को चला रही हो दी दूसरे गंड्री में यह नहीं हो रहा अगर हमारी इस्टैबलिश्मेंट यह जमूरियत जो है हुआ है ने काम शुरू किया कि शुरू किया वी ह proteg है इस यहां केimas लगार सबसे पहले हम जो स्यासत दाने इन के लिए मैं कहने उड़ा हैं जो सार्थ मिलक्र कब करें तो हमारा पाकिसतान तरक्षी करें हमारे सारी दुनिया में इज़त होगी यही मेरा मेसेज है मेरे सियासत्दानों के लिए मेसेज है